खबरों में हैं दम सबसर पहले हम रेवा इंडिया न्यूज देखें कमलेश मिश्रा के साथ हर खबर से अपडेट रहने के लिए हमारे यूटूब चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलें जहीं जवारा दोस्तों मैं हूँ कमलेश मिश्रा और आप मेरे साथ देख रहे हैं रेवा इंडिया जूज तो चलिए देखते हैं आज की या खबर तो गुरू काना नैशनल पार्क 30 जून से परियाटकों के लिए बंद कर दिया गया है और यहां तीन महनों के लिए बंद किया गया है मगर हो रही है अब बफर जोन याने खडिया जोन में टाइगर की साइटिंग जी हाँ हम बात कर रहे है काना नैशनल पार्क की जहां पर कोर एरिया काना किसली और मुक्की को तीन मेने के लिए बंद कर दिया गया है पार्क पूरी तरीके से 1 अक्टूबर से फिर परियाटकों के लिए खुलेगा मगर भाई उसमें सबसे खुजी की बात या है कि बफर जोन पर बोले तो खडिया जोन पर भी टाइकर की जवरदस साइटिंग हो रही है याने कम पैसों में जवरदस टाइकर की साइटिंग तस्वीरे आज की हैं जिसे परियाटकों ने खडिया जोन से अपने कैमरे में कैद किया है और यह तस्वीरे जम कर सोसल मीडिया में वाइरल हो रही है याने अब बफर जोन पर भी टाइकर की साइटिंग हो रही है रेवा इंडिया न्यूस के लिए कम लेट्स मिश्रा की याने पूर्ट अगर आपको हमारी खबरे पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर करना ना भूलें अगर आपके पास भी है कोई खबर तो हमें वाट्सअप करिए हमारा वाट्सप नंबर है 9685369684 तो मिलते हैं फिर एक नहीं खबर के साथ तब तक के लिए जैहिं जैवारा है